त्रिकूट पर्वत पर एयरफोर्स का रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म हो गया है। इस ऑपरेशन में एयरफोर्स के जाबांजों ने सैंतालीस जिंदगियों को बचा लिया है, लेकिन बाकी तीन लोग खुशकिस्मत से नहीं थे। इन तीनों में से एक महिला की मंगलवार को इलाज के दौरान मौत हो गई। ये महिला रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान फिसल कर नीचे गिर गई थी। हालांकि वो एयरफोर्स के बिछाए जाल पर गिरी, लेकिन इसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन इलाज के दौरान डॉक्टर उसे बचाने में नाकामयाब रहे और उसकी मौत हो गई। आपको बता दें, झारखंड के देवघर में त्रिकूट पर्वत पर रोपवे में फंसे लोगों को सुरक्षित निकालने के लिए चलाया गया रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म हो गया है। करीब 45 घंटे की जद्दोजहद के बाद हवा में अटके लोगों को बचा लिया गया है। इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है, उसमें एक महिला शामिल है। आईटीबीपी का कहना है कि यह मुश्किल रेस्क्यू अभियान था क्योंकि हजारों मीटर की ऊंचाई पर लोग हवा में अटके हुए थे, उनके पास पहुंचना मुश्किल था।